नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम जय कुमार तिवारी है। मेरे YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं उत्तर प्रदेश विकास प्राधिकरण सेवा से सेवानिवृत्त सहायक अभियंता हूं। जैसा कि आपको पता है कि मैं इस समय Ayodhya Master Plan-2031 के ऊपर एक सीरीज बना रहा हूं। दोस्तों, Ayodhya एक मंडल का नाम भी है, कमिश्नरी भी Ayodhya है, एक ज़िले का नाम भी Ayodhya है और Ayodhya ज़िले के अंतर्गत एक धार्मिक नगर भी है जिसका नाम भी Ayodhya है। तो इसका क्रमिक विकास कैसे हुआ, इसके ऐतिहासिक पृष्ठभूमि के बारे में आप जानना चाहेंगे। Ayodhya Master Plan-2031 की बुकलेट में उत्तर प्रदेश आवास एवं शहरी नियोजन विभाग ने इसकी ऐतिहासिक पृष्ठभूमि के बारे में जो भी उल्लेख किया है उसका वर्णन मैं इस वीडियो में करूंगा। जैसा कि मैंने पहले आपको बताया कि Ayodhya नगर Ayodhya जिले के अंतर्गत स्थित है और Ayodhya एक मंडल भी है। इस मंडल में 5 जिले आते हैं, जिसमें कि अम्बेडकर नगर, अमेठी, बाराबंकी, Ayodhya और सुल्तानपुर ज़िले शामिल हैं। और इसकी जो संपर्क की स्थिति है, कनेक्टिविटी है और क्षेत्रीय स्थिति है, आप ऐसे समझ सकते हैं कि Ayodhya लखनऊ, कानपुर और वाराणसी जैसे प्रमुख शहरों से रेल एवं सड़क मार्ग से अच्छी तरह से जुड़ा हुआ है। Ayodhya लखनऊ से लगभग 135 किलोमीटर, वाराणसी से 200 किलोमीटर, प्रयागराज से 170 किलोमीटर, गोरखपुर से 134 किलोमीटर और दिल्ली से लगभग 636 किलोमीटर दूर स्थित है। दोस्तों, Ayodhya सरयू नदी के तट पर बसा एक अति प्राचीन धार्मिक नगर है। Ayodhya के बारे में मान्यता यह है कि इस नगर को मनु ने बसाया था और इसे Ayodhya का नाम दिया था। Ayodhya शब्द का अर्थ इस तरह वर्णित किया गया है इस मास्टर प्लान 2031 में। Ayodhya का मतलब आ प्लस युद्ध, अर्थात वह नगर जिसे युद्ध के द्वारा जीता ना जा सके वह नगर Ayodhya कहलाता है और इसी क्रम में इस नगर का नाम प्राचीन काल से Ayodhya रखा गया है। इसे कौशल जनपद भी कहा जाता था प्राचीन काल में। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार Ayodhya में सूर्यवंशी, रघुवंशी तथा अर्कवंशी राजाओं का राज हुआ करता था, जिसमें भगवान श्री राम ने अवतार लिया। हिंदुओं की मान्यता है कि श्री राम का जन्म Ayodhya में हुआ था और उनके जन्म स्थान पर एक भव्य मंदिर विराजमान था। ऐतिहासिक रूप से Ayodhya भगवान राम के जन्म स्थान के रूप में प्रसिद्ध है और इसका विवरण प्राचीन हिंदू साहित्य में भी देखा जा सकता है। Ayodhya कौशल राज्य की प्रारंभिक राजधानी थी, जिसका उल्लेख प्राचीन भारतीय इतिहास में मिलता है। कहा जाता है कि कौशल वंश में लगभग 125 राजा शामिल थे, जिनमें से 90 ने महाभारत के अंत से पहले तक शासन किया था। बौद्ध काल अर्थात 5वीं से 6वीं शताब्दी ईसा पूर्व में श्रावस्ती इस राज्य का प्रमुख शहर बन गया। विद्वान आमतौर पर सहमत हैं कि Ayodhya साकेता शहर के समान है।
जहां कहा जाता है कि बुद्ध ने एक समय निवास किया था। पुरातात्विक और साहित्यिक साक्ष्य बताते हैं कि वर्तमान Ayodhya की साइट 5वीं या 6वीं शताब्दी ईसा पूर्व तक एक शहरी बस्ती के रूप में विकसित हो गई थी। साइट को प्राचीन साकेता शहर के नाम से पहचाना जाता था, जो संभवतः दो महत्वपूर्ण सड़कों श्रावस्ती प्रतिष्ठान उत्तर दक्षिण सड़क और राजगृह वाराणसी श्रावस्ती तक्षशिला पूर्व पश्चिम सड़क के जंक्शन पर स्थित एक बाजार के रूप में उभरा। इस अवधि के दौरान शहर वाणिज्यिक राजधानी और तीर्थ स्थान बन गया। गुप्त काल के दौरान साकेत को इक्ष्वाकु वंश की राजधानी Ayodhya के पौराणिक स्वरूप के रूप में मान्यता दी गई। वर्ष 1226 ईसा पूर्व में नवाबों ने कई खूबसूरत इमारतों के साथ Ayodhya की शोभा बढ़ाई। उनमें से गुलाबबाड़ी, मोती महल और बहु बेगम का मकबरा उल्लेखनीय है। गुलाबबाड़ी वास्तुकला की एक सुंदर इमारत है जो एक दीवार से घिरे बगीचे में खड़ी है। दो बड़े प्रवेश द्वारों के माध्यम से वहां पहुंचा जा सकता है। ये इमारतें अपनी समेकित स्थापत्य शैली के लिए विशेष रूप से दिलचस्प हैं। शुजाउद्दौला की पत्नी प्रसिद्ध बहु बेगम थी, जिन्होंने 1743 में नवाब से शादी की थी और उनका निवास मोती महल था। जवाहर बाग में मोती महल के पास उनका मकबरा है, जहां उन्हें 1816 में उनकी मृत्यु के बाद दफनाया गया था। इसे अवध में पहली तरह की बेहतरीन इमारतों में से एक माना जाता है, जिसे उनके मुख्य सलाहकार द्वारा 3 लाख रुपए की लागत से बनाया गया था। दराब अली खान बेगम के मकबरे के ऊपर से शहर का नज़ारा देखा जा सकता है। बहु बेगम मर्यादा धारण करने वाली महान विशिष्ट और पदवी महिला थी। Ayodhya की अधिकांश इस्लामी इमारतों का श्रेय उन्हीं को जाता है। 1816 में बहु बेगम की मृत्यु की तारीख से अवध के विलय तक Ayodhya शहर धीरे धीरे क्षय में गिर गया। नवाब आसफुद्दौला द्वारा राजधानी को लखनऊ स्थानांतरित करने के साथ ही Ayodhya की महिमा पर ग्रहण लग गया। Ayodhya बीज से तेल निकालने के लिए चीनी रिफाइनरियों और मिलों का स्थान है। प्राचीन काल में Ayodhya में बस्तियां रामकोट, वशिष्ठ कुंड, चक्रतीर्थ और निर्मोचन घाट तक सीमित था। हालांकि मुस्लिम सम्राटों के शासनकाल के दौरान Ayodhya का विकास गोलाघाट, लक्ष्मण किला, स्वर्गदावर, तुलसी चौराहा, हनुमानगढ़ी और कटरा तक बढ़ा। ब्रिटिश काल में Ayodhya को रामगंज, श्रृंगारहाट, Ayodhya रेलवे स्टेशन, प्रमोदवन, तुलसीबाग, छोटी छावनी आदि तक विकसित किया गया था। आज़ादी के बाद भी Ayodhya में कोई बड़ा विकास नहीं देखा गया। Ayodhya में विकास की प्रक्रिया बहुत धीमी और स्थिर गति से विकसित हुई। रामचरितमानस, जानकी महल, श्री राम चिकित्सालय, साकेत महाविद्यालय, वाल्मीकि भवन, साकेत पथिक निवास जैसे क्षेत्रों में विकास देखा गया और 1965 में सरयू नदी पर पुल का विकास किया गया। दोस्तों, इस तरह हमने इस वीडियो में आपको Ayodhya की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि और उसके क्रम में विकास का संक्षेप में वर्णन किया। अगले वीडियो में Ayodhya Master Plan-2031 के कुछ महत्वपूर्ण बातों पर फिर आपसे चर्चा करेंगे। नमस्कार।